हाई फोक्स, मैं हूं ऋषभ और आज की वीडियो में बात करेंगे forecasting इन एक्सेल। तो forecasting एक काफ़ी इंपॉर्टेंट टेक्निक है। अगर आप डेटा एनालिस्ट फील्ड में जॉब ढूंढ रहे हो तो आपको एक स्किल forecasting जरूर आना चाहिए। और forecasting इतना पावरफुल है कि आप उससे फ्यूचर तक प्रेडिक्ट कर सकते हो। तो अभी सबसे पहले बात करते हैं कि forecasting होता क्या है। तो आप स्क्रीन पे देख सकते हो, अगर forecasting की डेफिनेशन के बारे में बात करें तो it is a technique of predicting the future based on results of previous data. अगर सिंपल वर्ड्स में बोलूं तो आप फ्यूचर प्रेडिक्ट कर सकते हो बेस्ड ऑन हिस्टोरिकल डेटा। तो इस वीडियो में हम लोग तीन मेथड से forecasting करना सीखेंगे। जो सबसे पहला होगा वो Formula बेस्ड होगा, जो कि बहुत ईजी होता है। जो दूसरा होगा उसको हम लोग डेटा विजुअलाइजेशन मतलब एक चार्ट की हेल्प से करेंगे। और जो लास्ट होगा उसमें हम लोग एक डेडिकेटेड ऑप्शन यूज़ करेंगे जिसको Forecast एनालिसिस बोलते हैं। तो ये आगे हम लोग एक्सेल में, तो आप देख सकते हो मेरे पास दो कॉलम है, एक है डेट, दूसरा है व्यूज़। तो ये मेरे यूट्यूब चैनल का डेटा है, ऑलमोस्ट एटी नाइन्टी परसेंट करेक्ट होगा, बाकी मैंने कुछ चेंजेस किए हैं। तो यहाँ पे हम लोग व्यूज़ प्रिडिक्ट करेंगे। तो यहाँ पे जो डेटा है मेरे पास वो 14 जनवरी 2023 तक का है। और इसके बाद हम लोग कुछ वैल्यूज़ प्रिडिक्ट करके भी देखेंगे और बाद में उसको हम लोग एक्चुअल वैल्यूज से कंपेयर करेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मेरे पास सेकंड टैब है जिसका नाम है डेटा विजुअलाइजेशन। यहाँ पे आप देखो मेरे पास फिफ्टींथ मतलब फोर्टीन्थ के बाद का डेटा है, एक वीक का और डेटा है, ठीक है, और उनकी कुछ वैल्यूज़ है। तो इससे हम लोग अपनी प्रिडिक्टेड वैल्यूज़ जो होंगी या फोरकास्टेड या फोरकास्टेड जो वैल्यूज़ होंगी उसको हम लोग कंपेयर करके देखेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले मैं आपको एक बेसिक मेथड बता देता हूँ कि कैसे इसको प्रिडिक्ट करेंगे। तो उसके लिए क्या करते हैं, सबसे पहले यहाँ पे मैं एक डेट लेके आता हूँ। सपोज करो मुझे फिफ्टींथ के लिए प्रेडिक्ट करना है कि मेरा क्या व्यूज़ होगा, ठीक है। तो इसके लिए एक सिंपल Formula होता है, मैं लिखता हूँ Forecast. तो यहाँ पे आप देख सकते हो काफ़ी सारे फॉर्मूलेज आ गए हैं Forecast के। एक है Forecast डॉट ई टी एस, है ना, उसके काफ़ी सारे वेरिएशन है। तो ये जो ई टी एस है इसका फुल फॉर्म होता है एक्सपोनेंशियल स्मूथिंग, और ये एक तरह का एल्गोरिदम है और उसी के बेसिस पे डिफरेंट फॉर्मूलेज बनाए हुए हैं। तो हम लोग सिंपल वेरिएशन यूज़ करेंगे, सिंपल Forecast, ठीक है, जो आपको लास्ट मिल जाएगा। अब जैसे ही मैं Forecast को सेलेक्ट करता हूँ, अब देखो ये मुझसे सबसे पहला वेरिएबल पूछ रहा है एक्स, ठीक है। तो एक्स का मतलब जो बेसिक मैथ्स में पढ़ते हैं, जिसका वैल्यू मुझे निकालना हो, ठीक है। तो मुझे निकालना है, किस डेट का निकालना है, फिफ्टींथ जनवरी 2023 का। तो वहाँ पे मैंने वो कॉलम सेलेक्ट कर लिया या वो सेल सेलेक्ट कर लिया, ठीक। उसके बाद मैं लगाऊंगा कॉमा। अब ये पूछ रहा है कि नोन वाई एस, ठीक है, तो आपको एक्स की वैल्यू निकालनी है और नोन वाई पूछ रहा है, ठीक है। तो ये कॉलम मेरा जो राइट साइड में आपको कॉलम दिख रहा है व्यूज़ का, ये वाई कॉलम हो जाएगा क्योंकि एक्स मेरा डेट या टाइम चल रहा है, ठीक है। तो ये सारा वैल्यूज़ मैं सेलेक्ट कर लूँगा क्योंकि उसने वाई नहीं पूछा, वाइज पूछा है, उसको सारे वाई चाहिए। तो ये सारा सेलेक्ट कर ले रहा हूँ जो कि ये बी थ्री से बी टू थर्टी तक, ठीक है। अब मैं लगाऊंगा कॉमा। अभी लास्ट वेरिएबल आपसे पूछ रहा है नोन एक्स एस, ठीक है। अब एक्स की वैल्यू चाहिए तो एक्स हमारे पास क्या है, डेट है, तो सारा एक्स का वैल्यू सेलेक्ट कर लूंगा मैं, एक्सेप्ट फिफ्टीन। फिफ्टीन आपको सेलेक्ट नहीं करना है, फोर्टीन जैन तक सेलेक्ट करना है। इसके बाद आप ब्रैकेट क्लोज करोगे और एंटर। तो ये जो प्रिडिक्ट कर रहा है वैल्यू वो 1750 वैल्यू प्रिडिक्ट कर रहा है फिफ्टींथ जैन को। तो इतने ईजी तरीके से आप एक वैल्यू प्रिडिक्ट कर सकते हो, मतलब बहुत ईजी यार, मतलब एक Formula लिखो और वैल्यू आ जाएगी। तो यहाँ पे मैं डेसिमल हटा दे रहा हूँ, उसके लिए यहाँ पे जा रहा हूँ और यहाँ से मैंने डेसिमल हटा दिया। तो मुझे एक वीक का डेटा Forecast करना है, तो इसको मैं एक्सटेंड करूँगा ट्वेंटी फर्स्ट तक, ठीक है, तो यहाँ पे आएगा मेरा ट्वेंटी फर्स्ट। और यहाँ पे सिमिलरली आपको कुछ नहीं करना है, राइट साइड में जाना है और यहाँ पे एक छोटा प्लस का साइन आएगा और डबल क्लिक कर देना है। तो आप देख सकते हो कितना ईजिली हम लोगों ने सेवन डेज़ के लिए वैल्यू प्रिडिक्ट कर दिया, ठीक है। तो इसको मैं एक अलग कलर में हाईलाइट कर दे रहा हूँ अभी के लिए। तो यहाँ पे जाऊँगा, इसको ऐसा हाईलाइट कर दे रहा हूँ और इस वैल्यूज़ को मैं कॉपी कर दे रहा हूँ डेटा वैलिडेशन वाले टैब में, ठीक है, ठीक है। और जो उस कॉलम का नाम है उसको मैं Formula दे रहा हूँ ताकि हम लोग को पता रहे कि ये वैल्यूज़ फॉर्मूले की हेल्प से आए, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो इसने काफ़ी हद तक ठीक ठाक प्रेडिक्ट किया है। जैसे 1750 बोला था, बट जो एक्चुअल है मेरा वो 1671 है, मतलब कम है। दूसरा इसने बोला 1753 है, इसने एक्चुअल है 1783, जो कि लगभग लगभग पास है, है ना, काफ़ी अच्छा प्रेडिक्ट किया है। अब चलते हैं अपने मेथड नंबर टू पर, ठीक है। उससे पहले मैं ये वैल्यूज़ डिलीट कर देता हूँ यहाँ से। तो यहाँ पर मैं उड़ा दे रहा हूँ, कंट्रोल माइनस शिफ्ट अप, ठीक है। तो अगर आप इस वीडियो में यहाँ तक आ गए और आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो please like this video and subscribe to the channel. दूसरा जो मेथड है वो काफ़ी ईजी है। उसमें क्या करना आपको ये दोनों कॉलम सेलेक्ट करने हैं सारे के सारे, कंट्रोल शिफ्ट डाउन एरो से सारा सेलेक्ट हो जाएगा। मैं जाऊँगा इंसर्ट टैब में, यहाँ पे जाऊँगा लाइन चार्ट, ठीक है, और सिंपल एक चार्ट ले लूँगा। तो आप देख सकते हो मेरे पास ये सिंपल एक लाइन चार्ट आ गया। इसमें मैं क्या करूँगा, यहाँ पर प्लस ऑप्शन दिख रहा है आपको, इसमें जाइए, यहाँ पे एक ऑप्शन होगा ट्रेंड लाइन का, ठीक है। मैं यहाँ क्लिक करूँगा एरो पे। अब डिफरेंट ऑप्शन है मेरे पास ट्रेंड लाइन बनाने के, तो मैं करता हूँ लीनियर। तो आप देख सकते हो यहाँ पे एक ब्लू डॉटेड लाइन आ गई होगी। आ, मैं आपको हेल्प करने के लिए इसका लाइन का कलर चेंज कर देता हूँ, फॉर्मेट, और इसका कलर मैं कर देता हूँ रेड। अगर अभी भी नहीं दिख रहा तो इसका मैं थोड़ा सा विड्थ बढ़ा देता हूँ, ठीक। तो आई होप अब आपको दिख रहा होगा। हाँ, तो उससे पहले मैं आपको समझा देता हूँ कि ये डॉटेड लाइन होती क्या है, ठीक है। तो ये जो आपको लाइन दिख रही है ना, ये एक मेरा एल्गोरिदम है या एक मॉडल है जिसने ये लाइन बनाई है और ये किसी कैलकुलेशन के बेसिस पे बनी होगी, ठीक है। तो जैसे यहाँ पे जो मैंने मॉडल सेलेक्ट किया, अगर मैं इसको क्लिक करता हूँ तो आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने लिया है लीनियर मॉडल, ठीक है। तो सपोज करो अगर ये लीनियर रिग्रेशन मॉडल होगा तो एक इक्वेशन होगी y equals to m x plus c, और आप स्क्रीन पे देख सकते हो इक्वेशन जो मैंने बताया अभी आपको y equals to m x plus c। तो जो y है वो आपका आउटकम है, मतलब जो आपको आउटपुट चाहिए, जो प्रिडिक्टेड या forecast वैल्यू वो है। X जो है वो टाइम है, जो m है वो स्लोप है, और जो c है इंटरसेप्ट है, ठीक है। तो जो डिफरेंट वैल्यूज मैंने x और y की दी है ना, डेट और व्यूज की, उसके बेसिस पे ये m और c की वैल्यूज एक निकाल लेगा। उसके बाद मैंने उसको बोला कि भाई मेरे पास जो y की वैल्यू है वो है टाइम की, ठीक है। तो उसको मैंने बोला 15 जनवरी का डेटा चाहिए, तो वो y की जगह 15 लिख देगा और x की वैल्यू कैलकुलेट कर लेगा। क्यों? क्योंकि m और c की वैल्यूज तो मेरे हिस्टोरिकल डेटा से वो निकाल चुका है, ठीक है। तो ये काम करता है आपका एक मॉडल। तो अगर आपको इक्वेशन देख के दिमाग खराब हो रहा हो तो एकदम सिंपल टर्म्स में बताता हूँ कि आपको सिर्फ एक ऐसी लाइन ड्रॉ करनी है या यहाँ से आपको ऑप्शन सेलेक्ट करने हैं जो कि जो आपके पॉइंट्स है ना, ये जितने भी अप और डाउन ये जो आपको पॉइंट्स दिख रहे हैं उनके एकदम सेंटर से पास हो, मतलब ये जैसे भी आपका ये कर्व बन रहा है उसको एकदम एक्यूरेट पास करे, ठीक है। जो सबसे बेस्ट फिट हो जाए इस लाइन में, इस जो कर्व दिख रहा है आपको इसमें सबसे बेस्ट फिट हो जाए वो लाइन आपको चाहिए, ठीक है। तो जैसे अगर मैं लीनियर देखता हूँ तो ये मुझे ठीक ठाक लग रहा है, बट अगर आप देखोगे तो यहाँ पे कुछ पॉइंट छूट गया है, ये पूरा पॉइंट छूट गया है मेरा, ऊपर की वैल्यूज़ कलेक्ट कवर नहीं हो रही, ये देखो आप ये पूरा का पूरा सेक्शन देख रहे हो आप, ये भी कवर नहीं हो रहा, नीचे से ही लाइन जा रही है, है ना। तो ये मुझे थोड़ा सा डाउट लग रहा है, बट काम चल जाएगा इससे भी। आ, इसके अलावा आप दूसरा मॉडल देख सकते हो, जैसे एक्सपोनेंशियल अगर मैं चेक करता हूँ तो एक्सपोनेंशियली तो एकदम ही मतलब ख़राब हो गया, क्योंकि आप देखो ये पूरा का पूरा वैल्यूज़ ऊपर निकल गया, लाइन तो नीचे जा रही है और यहाँ पे भी काफ़ी सारी वैल्यूज़ छूट गई हैं, ठीक है। तो ऐसे डिफरेंट डिफरेंट यहाँ पे ऑप्शन है। जो लॉगरिथमिक है वो लीनियर जैसा दिख रहा है या उससे भी थोड़ा ख़राब दिख रहा है। यहाँ पे आप देखो काफ़ी ज़्यादा गैप हो चुका है। आ, इसके अलावा आपके पास पॉलिनोमियल है, इसके अलावा पावर है और इसके अलावा मूविंग एवरेज है, ठीक है। तो ये डिफरेंट आपके पास टेक्निक्स है। तो यहाँ पे मैं आपको एक बात बताता हूँ कि अगर आपको देख के समझ में नहीं आ रहा कि कौन सी लाइन सेलेक्ट करें, है ना, तो उसके लिए सबसे ईजी तरीका बताता हूँ। आप सबसे लास्ट में आइए स्क्रॉल करके, यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा आपको डिस्प्ले आर स्क्वायर्ड वैल्यू, ठीक है। अगर इसको क्लिक करता हूँ मैं तो यहाँ पे एक वैल्यू आई है, इसको उठा के मैं लाता हूँ ऊपर, इसका थोड़ा सा रंग रूप ठीक कर देते हैं, ठीक है। तो ये आर स्क्वायर की वैल्यू है। तो ये जो कन्फ्यूजन हो रही है ना कि कौन सा इसमें से हम लोग टेक्निक चुने, एक्सपोनेंशियल या लीनियर या लॉगरिथमिक, क्योंकि ऑलमोस्ट सभी लाइन सेम दिख रही है, तो उस केस के लिए हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे आर की वैल्यू देखते हैं, क्योंकि जो मॉडल है वो भी बैकएंड में यही करता है, वो आर की वैल्यू से बताता है कि आपका जो मॉडल है उसका परफॉर्मेंस कैसा है, मतलब कितना अच्छा प्रिडिक्शन कर सकता है, forecast कर सकता है ये मॉडल आपका, ठीक है। तो जितना अच्छा वैल्यू आर का होगा, आर का वैल्यू हमेशा होता है जीरो से लेके वन के बीच में, ठीक है। तो जितना अच्छा, जितना ज़्यादा वैल्यू वन के पास होगा उतना अच्छा आपका मॉडल है। तो वन आइडियल केस होता है, <laughs> ऐसा कभी आउटपुट मिलेगा नहीं आपको। जैसे मेरे केस में सिक्सटी एट परसेंट मिल रहा है, जो कि काफ़ी हद तक एक्चुअल डेटा है। तो जैसे आप आर की वैल्यू यहाँ पे लेके आ जाओगे, आर स्क्वायर की वैल्यू, उसके बाद आप डिफरेंट जो टेक्निक्स है इनको सेलेक्ट करोगे तो ये वैल्यू चेंज होगी और जो आपको हाईएस्ट वैल्यू देगी वो टेक्निक आपको काफ़ी अच्छा Forecast रिजल्ट देगी। आ, तो उससे पहले मैं आपको जल्दी से बताता हूँ कि आर स्क्वायर होता क्या है, ठीक है। तो आप स्क्रीन पे देख सकते हो जो भी Forecasting मॉडल होते हैं या टेक्निक होती है उनकी परफॉर्मेंस हम लोग कैसे देख सकते हैं। तो जैसे ये जो एग्जांपल मैं आपको दिखा रहा हूँ आर स्क्वायर का, ये होता है लीनियर रिग्रेशन मॉडल के लिए, ठीक है। आ, तो यहाँ पे आप देखो आर स्क्वायर को हम लोग कोफिशिएंट ऑफ डिटर्मिनेशन भी बोलते हैं। और अगर इसको मैं बात करूँ डेफिनेशन की, how well the fitted line regression line fits the data, ठीक है। जो सबसे अच्छा फिट करेगी वो सबसे अच्छा मतलब आपको Forecast वैल्यू देगी। तो ये जो आर स्क्वायर है ये है proportion of variation that is explained by linear model, ठीक है। मतलब उसने प्रेडिक्ट किया कि Forecast वैल्यू 100 है बट एक्चुअल में 90 आया, तो जो 10 का गैप आ रहा है ना वही आर स्क्वायर कैलकुलेट करता है। आप ऐसा हाई लेवल समझ सकते हो। और नीचे जो मैंने आपको बताया सेम चीज़ लिखा हुआ है कि इसकी वैल्यू 0 से 1 के बीच में लाई करती है, जितना वैल्यू 1 के पास होगी उतना अच्छा आपका मॉडल का परफॉर्मेंस होगा। नीचे ये Formula भी दिया है तो ये भी आप देख सकते हो कैसे आर स्क्वायर को कैलकुलेट करते हैं। दोबारा चलते हैं एक्सेल में। अब हमारे पास आर स्क्वायर की वैल्यू आ गई है, तो अब काफ़ी कुछ समझ में आएंगी चीज़ें। तो सबसे पहले मैं लीनियर सेलेक्ट करता हूँ, तो आप देख सकते हो मेरे पास जो आउटपुट आ रहा है आर स्क्वायर का वो है पॉइंट सिक्स एट, ठीक है, जो कि ठीक है। अगर एक्सपोनेंशियल लेता हूँ तो आ रहा है पॉइंट सिक्स सिक्स, इसका मतलब एक्सपोनेंशियल मेरे डेटा के लिए नहीं है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे अगर हम लोग विजुअली भी देखते हैं तो यहाँ पे काफ़ी गैप है लाइन और जो पॉइंट्स के बीच में, इसको सेंटर से पास होना चाहिए था, है ना। तो ये तो वैसे भी ख़राब है और आर स्क्वायर के वैल्यू के हिसाब से भी ख़राब है। अगर आप लॉगरिथमिक देखते हो तो वो भी सेम ही आ रहा है पॉइंट सिक्स एट। अगर आप पॉलिनोमियल देखते हो तो ये भी पॉइंट सिक्स एट आ रहा है, मगर पॉलिनोमियल में आपके पास काफ़ी सारे ऑप्शन होते हैं जिसमें आप जो पॉलिनोमियल का ऑर्डर चेंज कर सकते हो, ठीक है। तो उसके बेसिस पे आप देख सकते हो। तो जैसे मैं आपको दिखाता हूँ, तो जैसे इसको मैं थ्री करता हूँ तो आप देख सकते हो मेरे मॉडल का जो परफॉर्मेंस है वो कितना इंप्रूव हो गया, मतलब 68 से सीधा 78 परसेंट पे आ गया, ठीक है। तो अगर मुझे कोई टेक्निक सेलेक्ट करना होगा अपने डेटा को प्रेडिक्ट करने के लिए, मतलब मुझे ये जानना है कि भाई फरवरी या मार्च में मेरे कितने व्यूज़ आएंगे पर डे यूट्यूब चैनल पर, तो फिर मैं इस मॉडल का हेल्प लूँगा, ठीक है, जो कि पॉलिनोमियल और ये थर्ड ऑर्डर का है। थर्ड ऑर्डर का मतलब इसमें एक्स क्यूब लगेगा। हाँ, तो अगर आपको ये देखना है कि कौन सा इसमें मॉडल यूज़ हो रहा है, मतलब कौन सी इक्वेशन यूज़ हो रही है, तो यहाँ पे आप देखो आर स्क्वायर के ऊपर एक लिखा हुआ है डिस्प्ले इक्वेशन, ठीक है। जैसे इसको क्लिक करूँगा तो आप इक्वेशन भी अब आपको दिखाएगा। तो आप देख सकते हो यहाँ पे मेरे पास एक्स क्यूब का यूज़ हो रहा है, क्योंकि ये थर्ड ऑर्डर का पॉलिनोमियल है, एक्स स्क्वायर है। तो ये बैक एंड में कैलकुलेशन हो रहा है, इससे आपको कोई लेना देना नहीं है, बट मैं आपको बता रहा हूँ कि एक्चुअल भी क्यूब का जो मैंने यहाँ पे थ्री किया उससे हो क्या रहा है। और अगर मैं आपको लीनियर सेलेक्ट करता तो आप देखो यहाँ पे क्या आ रहा है, यहाँ पे सिंपल आ रहा है y equals to m x plus c, जो कि मैंने आपको अभी एग्जाम्पल में दिखाया था, ठीक है। सेम चीज़ यहाँ पे है। तो ये बैक एंड में कैलकुलेशन हो रही है, आपको कैलकुलेट नहीं करना है, ठीक है। अब एक काम करते हैं, मेरे केस के लिए तो सबसे बढ़िया पॉलिनोमियल है तो मैं वो सेलेक्ट करूँगा, ये हटा देता हूँ मैं, नहीं तो आप देख के इक्वेशन को डर जाओगे। और पॉलिनोमियल मुझे चाहिए थर्ड ऑर्डर का, ठीक है। तो मैं यहाँ पे जाऊँगा और इसको इंक्रीज़ करूँगा थ्री पे, ठीक है, जो कि आ रहा है सेवेंटी एट परसेंट, ठीक है। अब अगर मुझे forecast करना है तो यहाँ पे सिंपली आपको एक ऑप्शन दिखेगा forecast का, और उसमें लिखा है फॉरवर्ड। इसको मैं कर दूंगा सेवन डेज़ का मुझे forecast करना है, ठीक है। तो मैं करता हूँ सेवन। तो आप देखो यहाँ पे सेवन डेज़ का forecast कर रहा है। इसका मतलब सेवन डेज़ के बाद मेरा जो व्यूज़ आएगा वो समवेयर अराउंड इस लाइन के पास है, और ये लाइन ट्वेंटी फाइव हंड्रेड का है, तो अराउंड ट्वेंटी फोर हंड्रेड के आसपास, ठीक है, twenty three twenty four hundred के आसपास, ठीक है। अगर मैं देखता हूँ ट्वेंटी फर्स्ट को ट्वेंटी फोर हंड्रेड के आसपास, मतलब आप देख सकते हो कितना एक्यूरेट आउटपुट दे रहा है। जो एक्चुअल डेटा है मेरे पास डेटा वैलिडेशन शीट में, आप उसमें देख सकते हो ट्वेंटी फर्स्ट को ट्वेंटी फोर हंड्रेड के आसपास मेरे चैनल पे एक्चुअल में व्यूज़ आए थे, ठीक है। और ये मॉडल सेम वही प्रेडिक्ट कर रहा है, इसलिए आपको मॉडल सेलेक्ट करना बहुत ज़रूरी होता है। और इसी तरह से आप जितना चाहो उतना डेटा forecast कर सकते हो। अगेन एक बात का ध्यान रखना, आपके पास जितना एक्यूरेट हिस्टोरिकल डेटा होगा और जितना ज़्यादा हिस्टोरिकल डेटा होगा उतना अच्छा आपको forecast की वैल्यू मिलेगी, ठीक है। तो अभी जैसे मैंने यहाँ पे लिया था सेवन डेज, अब मैं काम करता हूँ, जैसे मैं बोलता हूँ कि तीन महीने में कितना होगा मेरा पर डे का व्यूज़, तो ये बोल रहा है तीन महीने में मेरा पर डे व्यूज़ जाएगा समवेयर अराउंड ट्वेंटी थ्री हंड्रेड। अच्छा सॉरी, लीनियर के हिसाब से बता रहा है, आ, मुझे लीनियर का नहीं चाहिए, आ, मुझे चाहिए एक्सपोनेंशियल का थ्री का। तो ये बता रहा है कि पर डे का समवेयर अराउंड छः से सात के बीच में, तो समवेयर अराउंड सिक्सटी एट हंड्रेड के आसपास आएगा, जो कि काफ़ी अच्छा व्यूज़ है अगर इसी तरह मैं अपने यूट्यूब चैनल पर कंसिस्टेंट रहता हूँ तो, ठीक है। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग लगता है मुझे ये सब चीज़ें करना, आ, इससे मुझे पता लगता है कि कितनी ग्रोथ होगी। अब चलते हैं अपने सबसे लास्ट मेथड पे, जो कि काफ़ी एक्चुअल है, जिसको हम लोग भी यूज़ करते हैं ऑफिस में काफ़ी बार। तो उसके लिए क्या करेंगे हम लोग, सबसे पहले वापस चलेंगे अपने डेटा पे, ठीक है। आ, उसके बाद ये दोनों जो कॉलम है आपके, वो दोनों को फुल सेलेक्ट करोगे आप, और उसके बाद आप जाओगे डेटा कॉलम में, डेटा टैब में सबसे ऊपर आपको मिलेगा, और इसी डेटा टैब में आपको एक ऑप्शन मिलेगा forecast करके, ठीक है। उसमें आपको मिलेगा forecast sheet, तो आप इस पर क्लिक करिए।
जैसे क्लिक करोगे आपको एक ऑप्शन खुल जाएगा, मतलब एक अलग से मेनू खुल जाएगा, उसमें ये दिखा रहा है कि Forecast है। आप देखो यहाँ पे तीन वैल्यूज Forecast करके दिखा रहा है। तो ये तो हो गया आपका बेसिक। अगर मैं इसको डायरेक्ट यहाँ पे क्रिएट कर दूंगा तो आपको Forecast की वैल्यू दे देगा, बट इसमें आप कुछ पैरामीटर के साथ खेल सकते हो। तो यहाँ पे देखो आपको ऑप्शन दिया है सबसे नीचे, आप उस पर क्लिक करो तो यहाँ पे आप Forecast का एंड डेट देख सकते हो जो कि है 12 मार्च 2023। इसको मैं चेंज कर सकता हूँ अपने हिसाब से, आपको कितने दिन का डेटा Forecast करना है, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पे कुछ ऑप्शंस हैं, जैसे कि जो Forecast स्टार्ट हो रहा है वो आपका इस डेट से स्टार्ट हो रहा है जहाँ से मेरा रॉ डेटा है, ठीक है। आ, यहाँ पे काफ़ी इंपॉर्टेंट पैरामीटर आता है कॉन्फिडेंस इंटरवल, मतलब जो आपके पास डेटा आप उस पर कितने सिंपल भाषा में कितने कॉन्फिडेंट हो, ठीक है। आप उस डेटा पे कितना लोड ले सकते हो कि हाँ भाई ये जो इस डेटा के बेसिस पे जो मेरा फ्यूचर का प्रिडिक्शन होगा वो सही होगा, ठीक है। तो ये जो 95% दिखा रहा है ना एक कॉन्फिडेंस लेवल, उसको मैं कम करके 85 पे कर दे रहा हूँ, ठीक है। वो मुझे ठीक लग रहा है कि 85 में थोड़ा सही प्रिडिक्शन करेगा। इसके अलावा अगर सीजनैलिटी है डेटा में तो खैर वो ऑटोमेटिकली डिटेक्ट कर लेता है क्योंकि बैकग्राउंड में कैलकुलेशंस होती हैं उसी इक्वेशन के बेसिस पे। इसके अलावा अगर आपके पास कोई Forecast स्टैटिस्टिक्स है तो वो भी आप यहाँ पे इंक्लूड कर सकते हो। और यहाँ पे टाइम रेंज जो हम लोगों ने सेलेक्ट किया, जो मेरे पास डेट है, और जो ये जो आपको वैल्यूज़ रेंज दिख रहा है ये है मेरा व्यूज़, कितने वीडियोज़ पे व्यूज़ गए, ठीक है, वो डेटा है। इसके अलावा अगर कोई मिसिंग डेटा है बीच में, जैसे मान लीजिए कभी कभार कोई डेटा नहीं आया, तो उसके लिए आप क्या करोगे, इंटरपोलेशन तो कैलकुलेट करके भर देगा, या तो अगर आप चाहते हो कि उसको जीरो छोड़ दे तो जीरो भी कर सकता है, ठीक है। और लास्ट में डेटा एग्रीगेशन के लिए तो ये एवरेज ले लेगा, इसको आप एवरेज ही रहने दीजिए। तो यहाँ पे क्रिएट करने से पहले मैं इसका डेट चेंज कर रहा हूँ क्योंकि जो मुझे Forecast चाहिए वो सिर्फ सेवन डेज़ का चाहिए। तो यहाँ पे आप जाके मैनुअली सेलेक्ट कर सकते हो, तो मुझे सिर्फ ट्वेंटी फर्स्ट तक का Forecast चाहिए, ठीक है, ट्वेंटी फर्स्ट जनवरी ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री, इसको करता हूँ क्रिएट। तो ये हो गया मेरा Forecast, इसकी ज़रूरत नहीं है, इसको मैं हटा देता हूँ, ठीक है। तो ये जो अभी हम लोगों ने बाहर देखा वही आपको चार्ट में दिखा रहा है, तो चार्ट में उतना समझ में नहीं आएगा, यहाँ पे एक्चुअल डेटा देखते हैं। तो ये आपको जो ये नए शीट एक्चुअली क्रिएट कर देगा, जैसे आप Forecast क्रिएट पे क्लिक करोगे और यहाँ पे आपको तीन नए कॉलम मिलेंगे, डेट और व्यूज़ तो मेरे पास था ही। तीन नए कॉलम कौन से, एक आएगा सबसे पहला Forecast, दूसरा है लोअर कॉन्फिडेंस Forecast और तीसरा है आपके पास अपर कॉन्फिडेंस लोकास्ट, ठीक है। अगर नॉर्मल में भी आप समझ सकते हो कि इसने यहाँ पे नॉर्मल Forecast किया इस कॉलम में, यहाँ पे लो, जब कॉन्फिडेंस लो है कि भाई मतलब मिनिमम इतना तो कर ही लोगे तो वो लोअर कॉन्फिडेंस में आ जाएगा, और अपर कॉन्फिडेंस मतलब भाई अगर बहुत अच्छा करोगे तो अपर तक कर सकते हो, ऐसा आप मोटा मोटा समझ सकते हो। अब चलते हैं हम लोग सबसे लास्ट में जो सेवन डेट के लिए मैंने प्रिडिक्ट किया था, तो वो ये मेरे पास डेटा है। तो ये हो गया आपके तीन मेथड जिनकी हेल्प से आप Forecast कर सकते हो माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में। तो I hope आपको कुछ सीखने को मिला। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।